हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कमल जोशी। दोस्तों, आज बात करेंगे कंप्रेसर के बारे में। कंप्रेसर किस तरीके से काम करता है उसके बारे में आज मैं आपको पूरा बताऊंगा, और इसमें क्या इसके पार्ट्स रहते हैं और क्या इसका प्रोसेस रहता है उसके बारे में भी मैं आपको पूरा डिटेल में बताने की कोशिश करूंगा। तो दोस्तों, ये है एलगी का 37 model compressor, screw type compressor है ये। तो सबसे पहले इसका एक बेसिक आपको बता देता हूँ कि ये एक बेसिक पैरामीटर पैनल है, इसे कंट्रोलर भी कह सकते हैं, बेसिक पैरामीटर पैनल भी कह सकते हैं। तो यहाँ पर जितने भी पैरामीटर्स हैं आप देख सकते हैं। ये हमारी एलईडी जो स्क्रीन है, इस पर आप बेसिक डिटेल्स देख सकते हैं, load, unload, run time, service time, जितनी भी बेसिक डिटेल है कंप्रेसर रिलेटेड वो सब यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी। एस्केप दबाएंगे तो यहाँ पर हमारे एलईडी की लाइट ग्लो होती है। तो एंटर दबाने के बाद आप देख सकते हैं व्यू मोड पर जाके, ऑपरेटर मोड पर जाके, सर्विस मोड पर जाके अलग-अलग ऑपरेटर के लिए आइकन दिए हुए हैं। तो व्यू में जाके आप देख सकते हैं जितनी भी बेसिक डिटेल्स हैं, fault report, day report, service time कितना बचा हुआ है हमारा, क्यूमुलेटिव टाइम, जितनी भी अगर एरर वगैरह आ रही हैं वो यहाँ पर आप अप डाउन एंटर की से को क्लिक करके दबा के प्रेस करके आप चेक कर सकते हैं। लोड अनलोड की सेटिंग सब कुछ यहाँ पर से आप कर सकते हैं। और ये दिया हुआ है पिक्टोरियल डायग्राम, यहाँ पर हमें बीच में एलईडीज़ भी दी हुई हैं, जो जनरली एलईडी तब जलती हैं जब कोई फॉल्ट आता है। ये हमारा कंप्रेसर के पार्ट्स हैं और यहाँ पर ये जो एलईडी इस, इसके बीच में लगी हुई हैं ये तब ग्लो करती हैं जब कोई फॉल्ट आता है। तो यहाँ पर ए, पूरा एक ऑपरेटर पैनल पर आपको कोई भी अगर प्रॉब्लम रहती हो तो दिखेगी। तो यहाँ पर इसके बाद मैं आपको इसके पीछे दिखाता हूँ, ये हमारा ऑपरेटर पैनल है। तो ये ये रहा इसका कंट्रोलर, मीन्स पीछे इसका कंट्रोलर है। तो ये एलगी का स्क्रू टाइप कंप्रेसर है। तो ये एलगी का अपना एक स्पेशल डिज़ाइन कंट्रोलर रहता है। तो इसी तरीके से जितनी भी कम कंप्रेसर के मेक हैं, एटलस कॉप्को हो, केजर हो, शिकागो न्यूमेटिक हो, सब अपना अपना अलग अलग कंट्रोलर रखते हैं। तो ये ट्रांसफार्मर लगा हुआ है क्योंकि हमारे कंट्रोलर को 24 वोल्ट की ज़रूरत होती है, तो यहाँ पर ट्रांसफार्मर को यूज किया जाता है। 220 से 24 वोल्ट पे अलग अलग कंट्रोलर रहते हैं, तो अलग अलग ट्रांसफार्मर का यूज हो सकता है। ज़रूरी नहीं है कि 24 ही हो, अगर कोई दूसरा कंप्रेसर है तो उसमें दूसरी सप्लाई भी यूज हो सकती है। तो यहाँ पर हमारी एक मोटर लगी हुई है, ये डिफरेंट डिफरेंट टाइप की मोटर मीन्स रेटिंग की मोटर हो सकती हैं। तो यहाँ पर हमारी थर्टी सेवन किलो वाट की हमारी मोटर है। तो यहाँ पर स्टार डेल्टा स्टार्टर बनाया हुआ है, जो हमारा पूरा सीमेंस का सिस्टम है। तो ये स्टार डेल्टा स्टार्टर ऑन होता है with the help of LG controller. Means LG controller के थ्रू इसमें कमांड आती है, उसके बाद ये ऑन ऑफ होता है। ऑन ऑफ से कंट्रोलर कॉन्टैक्टर हमारे होल्ड होंगे और उसके थ्रू ये हमारी मोटर चलेगी। तो मोटर के साथ में हमारा एयर एंड की कपलिंग लगी रहती है। एयर एंड यहाँ पर जिसे हम स्क्रू टाइप एलिमेंट इसके अंदर होते हैं, मीन्स ये हमारी मोटर है, इसके आगे कपलिंग के थ्रू एयर एंड हमारा कनेक्ट कनेक्ट होता है, जो एयर को सक करने का काम करता है। तो बेसिकली मैं आपको पूरा स्टार्टिंग से बताने जाऊंगा। तो ये मैंने आपको मोटर और एयर एंड के बारे में इसलिए बता दिया क्योंकि जब हम मोटर स्टार्ट करेंगे तो एयर एंड घूमेगा तो वो एयर को सक करेगा। मीन्स एक तरीके से ऐसा है जैसे एक वाटर पंप होता है, वाटर पंप का काम होता है पानी को खींचना, तो इसका काम है एयर को खींचना, एयर एंड का काम है। तो एयर एंड को भी मैं आपको पास से दिखाऊँगा। तो मैंने ये कवर ओपन किया हुआ है, तो ये है इसका। आ, सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूँ इसका प्री फिल्टर। ये है प्री फिल्टर, यहाँ पर एक आपको प्री फिल्टर ये है, जाली सी आपको दिख रही होगी। इसके थ्रू हमारा एयर सक होता है। मीन्स एयर तो हमारा सक एयर एंड के थ्रू हो रहा है, मोटर मोटर के साथ जो कपलिंग लगी हुई है एयर एंड के साथ में, तो एयर को सक करेगा। तो पहले जो बाहर प्री फिल्टर लगा वो तो मोटे पार्टिकल्स को सक करेगा। तो ये है हमारा main air filter. Main air filter इसके अंदर एलिमेंट लगा, फिल्टर एलिमेंट होता है। जनरली उसका काम भी यही होता है कि जो एयर सक कर रहा है उस पर डस्ट पार्टिकल ना हो, धूल के कोई भी कण ना हो, ताकि हमारी जो बिल्कुल क्लीन एयर है वो एयर एंड के अंदर आए। तो ये हमारा इंटेक वाल्व, जहाँ पर लोड और अनलोड की प्रोसेस होती है, इसके ऊपर मैं ऑलरेडी वीडियो बनाया हुआ हूँ। इंटेक वाल्व के ऊपर लोड और अनलोड की प्रोसेस होती है और इसके ऊपर सोलेनॉइड वाल्व और ब्लो डाउन वाल्व लगी हुई है। इसके ऊपर भी मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ, तो आप डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं। तो ये यहाँ पर से लोड और अनलोड, लोड की कंडीशन में एयर सक करता है, अनलोड की कंडीशन में ये एयर सक नहीं करेगा। तो ये है, यहाँ से एयर सक करेगा और एयर और ऑयल का मिक्सचर जो हमारा वो आगे जाता है यहाँ पर, क्योंकि मोटर के साथ में ये कपलिंग पूरी घूम रही होती है एलिमेंट इसके, तो वो क्या करेगा, जितना भी पूरा मिक्सचर है एयर एंड ऑयल का वो आगे जाएगा सेपरेटर कार्टेज में। इसके अंदर हमारा एलिमेंट्स लगे रहते हैं, मूविंग एलिमेंट्स जो एयर और ऑयल के पूरे मिक्सचर को सेपरेटर कार्टेज में भेजते हैं। तो सेपरेटर कार्टेज ये एक बड़ा टैंक होता है, इसके अंदर भी एयर और ऑयल का मिक्सचर होता है। तो एयर और ऑयल का मिक्सचर जो होता है इस पूरे टैंक में होता है। ऑयल हमारा नीचे होता है, एयर जो हमारा ऊपर से होते हुए निकलता है। एयर जो हमारा कंप्रेस्ड एयर है, कंप्रेस्ड एयर हमारा यहाँ पर एक चेक वाल्व लगा रहता है, जिसे हम मिनिमम प्रेशर वाल्व भी बोलते हैं। मिनिमम प्रेशर वाल्व क्यों बोलते हैं, इसके ऊपर मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ, और क्या उसका काम होता है उसके ऊपर भी वीडियो बनाया हुआ हूँ। तो अभी आप यहाँ पर समझ लीजिए कि एक चेक वाल्व लगा हुआ है, मैं मिनिमम जो बैक प्रेशर नहीं आने देता है, और बैक प्रेशर नहीं आने देगा तो प्रेशराइज्ड एयर है जो आगे चली जाएगी। तो इससे पहले ये तो एयर आपकी निकल गई, लेकिन ऑयल भी तो हमारा मिक्सचर में आया हुआ है। तो ऑयल को निकालने के लिए यहाँ पर ऑयल जो है हमारा नीचे ही रहता है टैंक के नीचे तले में। तो ऑयल को निकालने के लिए, क्योंकि प्रेशराइज्ड सब कुछ रहता है एयर और ऑयल, तो प्रेशर वाला जो ऑयल रहेगा वो यहाँ पर पहुँचेगा। ये हमारा थर्मो, ये है हमारा ऑयल फिल्टर। इसके ऊपर जो हमारा पूरा एक अरेंजमेंट है ऑयल फिल्टर, ये एलगी का, इसके ऊपर ये पूरा अरेंजमेंट है थर्मोस्टेट वाल्व का है। तो थर्मोस्टेट के वाल्व के ऊपर भी मैं वीडियो बनाया हुआ हूँ। तो ऑयल फिल्टर के थ्रू हमारा जितने भी अगर ऑयल में कोई डस्ट पार्टिकल वगैरह हैं, क्योंकि एयर हमारी एयर और ऑयल का मिक्सचर रहता है, तो डस्ट पार्टिकल अगर रहते हैं ऑयल के अंदर भी, तो यहाँ पर फिल्टर होके निकल जाते हैं। तो अभी यहाँ पर ऑयल को ठंडा, अगर हमारा प्रोसेस काफ़ी फास्ट होता है तो और प्रेशर बहुत ज़्यादा हाई रहता है, तो हाई प्रेशर होने के कारण यहाँ पर ऑयल हमारा काफ़ी हीटिंग हो जाती है। तो उसकी हीटिंग के लिए और जो यहाँ पर से एयर निकल रही है उसकी जो का, वो भी काफ़ी हीट होता है, तो हीट होता है तो इसमें मॉइस्चर पार्टिकल्स भी रहते हैं। तो उसके बाद इसे ठंडा करने के लिए भेजा जाता है, मीन्स ऑयल को और एयर को। तो ऑयल एंड एयर को जो ठंडा कैसे होगा, उसके लिए हम रेडिएटर का यूज करते हैं। यहाँ पर बहुत तरीके के अलग-अलग टाइप के रेडिएटर रहते हैं, वो आपके कंप्रेसर की रेटिंग के और सीएफएम के ऊपर डिपेंड करता है। जनरली अभी यहाँ पर जो हमने यूज किया हुआ है 210 सीएफएम का हमारा कंप्रेसर है। तो यहाँ पर हम लोगों ने जो यूज किया हुआ है वो fan fan motor based radiator है। मीन्स हमारा फ़ैन मोटर घूमती है, उससे हमारा रेडिएटर को ठंडा किया जाता है। तो हमारा एयर की लाइन अलग रहती है और ऑयल की लाइन अलग रहती है। वो इस इसकी फिन्स के थ्रू इसमें सर्कुलेट होता है, तो फिन्स के थ्रू वहाँ पर नेचुरल वेंटिलेशन के थ्रू उनको ठंडा किया जाता है। तो फ़ैन मोटर हमारे एक इसके यहाँ पर एक कवर होता है जो अभी कवर कर रखा है पूरा, तो उसके थ्रू कवर होने की वजह से यहाँ पर आपको दिखा नहीं पा रहा हूँ, वरना यहाँ पर फ़ैन मोटर जो होता है वो इसे रेडर की फिन फिन में से एयर को निकाल गुजारता है, तो उससे हमारा ऑयल और एयर जो कंप्रेस्ड एयर का जो टेम्परेचर है वो डाउन होता है। तो फिर वो रिटर्न होके हमारा फिर से कंप्रेसर के कार्टेज में जाता है, सॉरी कंप्रेसर के एलिमेंट्स में जाता है। फिर ये प्रोसेस हमारा क्लोज लूप काम करता रहता है। ऑयल हमारा सर्कुलेट होता रहेगा क्लोज लूप में और प्रेशराइज्ड एयर जो होगी वो हमारी इस मॉइस्चर सेपरेटर से आगे चली जाएगी। मॉइस्चर सेपरेटर ये जो पूरा आपको सिलेंडर सा वाइट सा दिख रहा है नीचे को सिलेंडर सा, तो ये हमारा मॉइस्चर सेपरेटर है, क्योंकि कंप्रेसराइज्ड एयर जो रहती है उसमें मॉइस्चर पार्टिकल्स रहते हैं, मॉइस्चर रहता है जो हमारे न्यूमेटिक सिस्टम के लिए ठीक नहीं है, तो इसको यहाँ से निकाल दिया जाता है मॉइस्चर को। यहाँ पर अलग से एक पाइप लगी हुई है, उसके थ्रू हमारा मॉइस्चर मीन्स ऑयल जो वाटर रहता है प्रेशर प्रेशराइज्ड एयर में, उसको निकाल दिया जाता है। तो इस तरीके से ये एक पूरा प्रोसेस बनता है। अलग-अलग पार्ट्स के बारे में मैंने अलग-अलग वीडियोस बनाई हुई हैं, इंटेक वाल्व के ऊपर, ब्लो डाउन के वाल्व के ऊपर, मिनिमम प्रेशर वाल्व के ऊपर, आ, सारी कंप्रेसर की सर्विस के ऊपर भी मैंने वीडियोस बनाई हुई है, तो आप उन्हें डिस्क्रिप्शन में जाके देख सकते हैं, मैंने लिंक डाल दूंगा, तो आप इजीली एक्सेस कर सकते हैं और पूरा सीख सकते हैं। तो धन्यवाद दोस्तों मेरा वीडियो देखने के लिए। Please like the video and subscribe the channel.